C-I-E-T-N-C-E-R-T पेश करते हैं, दर्जाचार की दर्सी किताब हमारे आसपास का तीसरा बाब, नंदू के साथ एक दिन, सफ़ा 21. नंदू जाग उठा और उसने अपनी आँखें खोली, चंद मिनटों के लिए वो समझ नहीं पा रहा था, कि वो कहा है, उसको ऐसा महसूस हुआ, कि वो बड़े बड़े सुर्मई पेड़ों के तनों के जंगल से घिरा हुआ है, उसने अपनी पलकें जपकाई और आसपास उसके अफराद खाना के पैर और उनकी सूंडें थी, सूरज सर पर था, और मौसम बहुत गर्म हो रहा था, नानी अम्मा बहुत जोर की आवाज निकालते हुए चिंगारी, हाथियों के इस जुंड में नानी अम्मा सब से बड़ी हैं, उन्होंने जंगल की चलना शुरू क और हथनियों ने उन्हें देखा और उनके पीछे चलने लगी, नंदू भी उनके साथ चल पड़ा, बराए उस्ताद, मा की मा को नानी अम्मा कहते हैं, बच्चों से दर्याफ्त कीजिए कि वो अपनी मा की मा को क्या कहकर पुकारते हैं, सफ़ बाईस, जब वो जंगल में पहुँचे, तो जुंड के मिंबरों ने इधर उधर फैलना शुरू कर दिया, हर एक मिंबर यानी रुकन अपनी अपनी पसंदीदा पत्तियां और टहनियां खाने के लिए अलग अलग हो गए, जब वो खाना खत्म कर चुके, तो जुंड दर्या की जानिब रवाना हुआ हाथियों के बच्चों ने पानी में खेलने का लुद्फ उठाया, माएं पानी और कीचड में दर्या के किनारे लेट गई, यहां एक तस्वीर दी गई है, इसमें कुछ हाथी हैं जो पानी में खेल रहे हैं क्या तुम जानते हो, कि एक बालिग हाथी सौ किलो गिराम से भी ज्यादा पत्तियां और टहनियां एक दिन में खा सकता है हाथी बहुत ज्यादा आराम नहीं करते हैं, वो दिन भर में तकरीबन दो से चार घंटे तक ही सोते हैं हाथीयों को कीचड और पानी में खेलने का बहुत शौक होता है कीचड उनकी जिल्द को ठंडा रखती है, उनके बड़े-बड़े कान भी पंखे का काम अंजाम देते हैं हाथी उनको फड़ फड़ाते रहते हैं ताके अपने आपको ठंडा रख सकें मालूम करो, नंदू की उम्र महज तीन माह है, लेकिन उसका वजन दो सो किलो ग्राम है तुम्हारा क्या वजन है? तुम्हारे जैसे कितने बच्चों का वजन मिला कर नंदू के वजन के बराबर होगा? सफ़ह तेईस यहां एक तस्वीर है, इसमें कुछ हाथी, पानी से खेल रहे हैं खेल और तफरीह नंदू ने देखा कि उसके बेहन भाई एक दूसरे की दुम खीच रहे हैं उसने सोचा, बेहतर है कि मैं इनके करीब न जाऊं अगर वो मेरे उपर गिर पड़े, तो मेरा क्या होगा? मैं तो अभी छोटा हूँ वो खामोशी से चल दिया और जाकर अपनी मा के करीब खड़ा हो गया अम्मा ने आहिस्ता से नंदू को पानी की तरफ धकेला जैसे कि वो कह रही हो कि जाकर खेलो नंदू को पानी में खेलना पसंद था उसके रिष्टे के बेहन भाई पहले ही वहां मौजूद थे जैसे ही वो पानी के नजदीक पहुँचा पानी का फवारा उसके सर पर गिरा वो बिलकुल भीग गया ओ, यी काम उसके शरीर बेहन भाईयों का था नंदू भी सब के साथ खेल में शामिल हो गया सफ़ा चौबीस सूरज गुरूब होने से पहले हाथियों का जुंड जंगल की तरफ चल पड़ा उस वक्त तक नंदू बहुत ठक गया था वो दूध पीते पीते अपनी अम्मा के पाउं के दर्मियान सो गया तुमने नंदू और हाथियों के जुंड के बारे में पढ़ा हाथियों का जुंड सिर्फ हथनियों और हाथी के छोटे बच्चों पर मुश्तमिल होता है सबसे बड़ी हथनी ही जुंड या गृप की सरबराह होती है एक जुंड तकरीबन दस से बारा हथनियों और छोटे बच्चों पर मुश्तमिल होता है नरहाथी जुंड में या गिरोह में 14 या 15 साल की उम्र तक ही रहते हैं इसके बाद वो जुंड को छोड़ देते हैं और अकेले घूमते फिरते हैं नंदू भी उस वक्त तक ही जुंड में रहेगा जब तक वो इतना बड़ा नहीं हो जाता है हाथियों की ही तरह कुछ और जानवर भी गिरोह में मिल जुल कर रहते हैं उन जानवरों के गिरोह जुंड या गल्ले होते हैं एक जुंड के जानवर आम तौर पर खाने की तलाश में साथ साथ ही घूमते फिरते हैं अगर आप नंदू होते और एक जुंड या गिरोह में रह रहे होते तो किस किसम का काम और हरकतें करते हाथियों के जुंड में सभी फैसले सबसे बुजर्ग हतनी लेती है तुम्हारे खानदान में फैसले कौन करता है हाथियों के जुंड का एक कोलाज बनाओ इस मकसद के लिए हाथियों की जितनी ज्यादा से ज्यादा तस्वीरें जमा कर सकते हो करो उनको काट कर अपनी कौपी में चिपकाओ सफ़ह पच्चीस नंदू वो सब चीजें करता था जो उसको पसंद थी अगर तुम को अपने दोस्तों के साथ एक पूरा दिन गुजारने का मौका मिले तो क्या-क्या करना पसंद करोगे मालूम करो और लिखो के कौन-कौन से जानवर हैं जो जुन्ड या गिरोह में रहते हैं क्या तुम भी गुरुप में रहते हो क्या तुम भी इस तरह सब के साथ रहना पसंद करते हो तुम गुरुप में रहना पसंद करोगे या नहीं यहां दो कॉलम दिये गए हैं पहला है मैं गुरुप में रहना क्यों पसंद करूंगा दूसरा है मैं गुरुप में रहना क्यों नहीं पसंद करूंगा जब हाथियों को जंजीर में बांध कर रखा जाता है तो वो कैसा महसूस करते हैं इस पर बात चीत करो और अपने एहसासात में दूसरों को शामिल करो सफ़ह 26 क्या आपने कभी हाथी की सवारी की है? कैसा महसूस हुआ? किन-किन जानवरों पर तुम बैठ चुके हो? उनके नाम लिखो तुमने अपने चारों तरफ बहुत से जानवरों को फिल्मों या किताबों में महसूस किया होगा कुछ अकेले होंगे तो कुछ गिरोह में उनमें से किसी जानवर के बारे में मालूमात हासिल करो और उसके बारे में लिखो यहां एक तस्वीर दी गई है जिसमें दो हाथी और एक हाथी का बच्चा जा रहे हैं हाथियों पर लोग बैठे हैं सफह 27 सोचिये और लिखिये तुम्हें क्या लगता है कि बगुला भैस की पीठ पर क्यों बैठा हुआ है यहां एक तस्वीर दी गई है जिसमें एक भैस पर एक बगुला बैठा है क्या तुमने कभी सुना है कि कोई जानवर किसी दूसरे जानवर पर सवारी करे ऐसे जानवर का नाम लिखो जानवर जो सवारी कर रहा है वो जानवर जिस पर सवारी की जा रही है ऐसे जानवरों के नाम लिखो जिन्हें हम सवारी के काम में लाते हैं अगले सफ़ह पर दी गई हाथी की तस्वीर को बढ़ा करके एक मोटे काघज के सफ़ह पर बनाओ तस्वीर में जहां काटो लिखा है वहाँ पर थोड़ा सा काटो एहतियात से काटो कि तस्वीर का कोई हिस्सा कट न जाए नुक्तों वाली लाइन के साथ मोडो धारियों वाली लाइन के साथ साथ अंदर को मोडो दुम काट कर बनाओ और उसको चिपका दो तुम्हारा हाथी तैयार है सफ़ह अठाईस रंग भरो और सजाओ उन हाथियों की तस्वीरें अपनी जमाद के कमरे में सजाओ जो तुम लोगों ने बनाई है सफ़ह उन्तीस वो क्या कहते हैं यहां कुछ जानवरों की तस्वीरें हैं और वो क्या कह रहे हैं यह लिखा है इन तस्वीरों को बगौर देखिए और पढ़िए कि यह जानवर अपने दस्तों से क्या बात चीत कर रहे हैं साप कहता है यह टोकरी ही अब मेरा घर बन गया है मैं तो जैसे खुले जंगल और ताजा हवा में रहना ही भूल गया हूँ मेरे लिए बस अब सिर्फ टोकरी और सपेरा ही सब कुछ है भालू कहता है आप मुझे सरकस में देखते हैं नाचते हुए और आग के गोले में से कूदते हुए आप तालियां बजाते हैं और लुट्फ उठाते हैं आपको क्या लगता है के मैं यहां रहकर बहुत खुश हूँ अगर मैं ऐसा ना करूँ तो मुझे खाना नहीं मिले और मार अलग खानी पड़ेगी घोड़ा कहता है आपको सिर्फ ये मालूम है के मैं कितना तेज दोड़ता हूँ क्या आपने मेरे जूते देखे हैं क्या आप जानते हैं कि मुझे कितना दर्द होता है जब ये नाले मेरे खुरों में पैवस्त की जाती हैं बंदर कहते हैं हर वक्त नाचते रहो, नाचते रहो, बस नाचते रहो, चाहे हमारा दिल ना करे, या हमें कहीं दर्द हो रहा हो, ये सब भूके पेट करना होता है। बिल्ली कहती है, मियाउ, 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 मैं सिर्फ इधर उधर घूमती फिरती हूँ, बच्चे मुझे बहुत प्यार करते हैं, वो मुझे सहलाते हैं और मुझे दूध भी देते हैं। कबूतर कहता है घुटरगूं, घुटरगूं, क्या तुम जानते हो, लोग मुझे खास तोर पर दाना खिलाने के लिए बुलाते हैं। सफह 30 बात चीत करो आपने पढ़ा ये जानवर क्या कहते हैं? आपका क्या खयाल है? इन में से कुछ उदास क्यों हैं? आजादी से घूमने फिरने वाले बंदर और सरकस या मदारी के साथ तमाशा दिखाने वाले बंदर में तुम्हें क्या फर्क महसूस होता है? इस हाथी की कितनी टांगे? यहाँ हाथी की एक तस्वीर दी गई है और ये सवाल उसी के बारे में है क्या आप जानते हैं? मुश्किल में होने पर हाथी तो एक दूसरे की मदद करते हैं वो सब एक जुट होकर अपने बच्चों का खयाल रखते हैं और उनकी हिफाज़त करते हैं अभी आप सुन रहे थे दर्जाचार की दर्सी किताब हमारे आसपास का तीसरा बाब आवाज मुईनुल हसन नियाजी तक्नीकी नियंत्रन बटी लैंगलिंग्डो तक्नीकी सहायक विकास सांगवान निर्मान सहयोग जग बंधु जाना निर्मान एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती C.I.E.T. N.C.E.R.T. नई दिल्ली भारत प्रस्तुती C.I.E.T.